दोस्तों, ये जो फॉर्म आप देख रहे हैं, ये फॉर्म है KYC know your customer. तो दोस्तों, कमेंट आया था कि KYC क्या होता है और क्यों जो है बैंक में देना पड़ता है एसबीआई बैंक में। तो देखिए दोस्तों, KYC क्या होता है कि अगर आपका जो है पासबुक कभी बंद हो जाता है, मतलब कि बहुत दिन तक आप जो है अपडेट नहीं करते हैं, चेक नहीं करवाते हैं, अप टू डेट नहीं रहते हैं, तो आपको जो है KYC देना पड़ेगा। तो KYC इसलिए देना पड़ता है ताकि आपका जो है पासबुक अपडेट हो जाए। तो ये बस आइडेंटिफिकेशन के लिए देना पड़ता है। तो KYC, चलिए जब हम लोग KYC में आ ही गए हैं तो आज हम लोग सीख लेते हैं कि इसको कैसे फिलअप करते हैं। और एक चीज़ दोस्तों, अगर आपको मोबाइल नंबर चेंज करना है, पहले क्या होता था कि मोबाइल नंबर चेंज करने के लिए अलग से फॉर्म फिलअप करना होता था, लेकिन अभी क्या होता है कि KYC में ही ये काम हो जाता है। अगर आप मोबाइल नंबर चेंज करना चाहते हैं तो बस KYC के ऊपर आप लिख देंगे मोबाइल नंबर चेंज, जैसे मैंने ऊपर लिखा है मोबाइल नंबर चेंज, इस तरह से लिख देना है और आपको ये KYC जमा कर देना है बैंक अकाउंट बैंक में, तो आपका जो है मोबाइल नंबर चेंज हो जाएगा। लेकिन ऊपर लिखना होगा ताकि वो बैंक वाला समझ जाए कि ये मोबाइल नंबर भी चेंज करना चाहता है अपने जो है पासबुक को अपडेट करने के साथ साथ। तो यहाँ पे चलिए हम लोग देखते हैं फिलअप क्या करना है। सबसे पहले आपको name same as ID proof आपको नेम देना है। अगर आपका प्रीफिक्स है तो प्रीफिक्स देंगे जैसे मैंने दिया है। इसके बाद फर्स्ट नेम और सीधे मिडिल नेम तो बहुत कम ही होता है, तो लास्ट नेम आप फिलअप करेंगे। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं अकाउंट नंबर है नीचे, तो यहाँ पे आपको अकाउंट नंबर देना है। इसके बाद प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी में आप क्या दे रहे हैं, तो ज़्यादातर लोग जो है अपना यूआईडी देते हैं, यानी कि आधार कार्ड। आप जो है पैन कार्ड का भी ऑप्शन है, ड्राइविंग लाइसेंस का भी ऑप्शन है, वोटर कार्ड, पासपोर्ट, तो जो जो देंगे तो प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी में आप जो देंगे उस पर आप टिक कर देंगे और नीचे उसका जो है आईडी नंबर दे देना है। जैसे मैं आधार कार्ड दे रहा हूँ तो आधार कार्ड का नंबर नीचे दे देना है आईडी नंबर में। इसके बाद प्रूफ ऑफ एड्रेस में आप क्या दे रहे हैं, तो प्रूफ ऑफ एड्रेस में दोनों में आप आधार कार्ड दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगर इसमें भी आधार कार्ड दे रहे हैं तो रेफरेंस नंबर में आप आधार कार्ड नंबर जो है दे देंगे, और नहीं तो फिर अदर ऑप्शन है PAN card, driving licence, NREGA job card, जो देना चाहेंगे आप। इसके बाद देखिए यहाँ पे लाइन वन में आपको एड्रेस लिखना है, जैसे मैंने लिखा है विलेज शॉर्ट में। इसके बाद पोस्ट लिखना है, डिस्ट्रिक्ट लिखना है और फिर नीचे पिन कोड, स्टेट, यानी आपको अपना जो है पता लिखना है एड्रेस। इसके बाद नीचे ऑप्शन है डिस्ट्रिक्ट है, पिन कोड है, आप डाल देंगे। इसके बाद आपको जो है यहाँ पे टाउन और स्टेट लिख देना है। इसके बाद आप, आप आ जाइए नीचे कॉन्टैक्ट डिटेल्स में। कॉन्टैक्ट डिटेल्स में आपको मोबाइल नंबर देना है, तभी तो जो है अपडेट होगा, इसलिए मोबाइल नंबर आप देना नहीं भूलेंगे। बस इसके बाद नीचे है यहाँ पे डेट है, डेट आप दे देंगे। इसके बाद यहाँ पे प्लेस है, प्लेस दे देंगे। बैंक जहाँ है वहाँ का प्लेस आपको देना है। बैंक जहाँ रहेगा, चाहे आपका गांव कहीं और हो, आपका कस्बा कहीं और हो, लेकिन बैंक जहाँ रहेगा वहाँ का यहाँ प्लेस नेम दे देंगे और नीचे आप सिग्नेचर कर देंगे। और सिग्नेचर जो है यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, बहुत सारे जो है ना पेज में ये इस तरह का बॉक्स नहीं होता है। यहाँ बॉक्स देने का मतलब है कि आपको बॉक्स के अंदर करना है और ऊपर करना है। नहीं तो कभी कभी क्या होता है कि बहुत सारे लोग मिस्टेक कर जाते हैं जब बॉक्स नहीं रहता है, वो नीचे कर देते हैं। नीचे नहीं करना है, ऐसा मिस्टेक नहीं करना है, हमेशा बॉक्स के अंदर करना है और ऊपर करना है। बस इतना ही फिलअप करना था। और इसके साथ आपको जो डॉक्यूमेंट्स दे रहे हैं उसका जेरोक्स दे देना है और जेरोक्स के नीचे आपको सिग्नेचर कर देना है, जिससे आप आधार कार्ड ही दे रहे हैं, सिर्फ आधार कार्ड, तो आधार कार्ड दे देंगे और नीचे सिग्नेचर कर देंगे। और एक चीज़ दोस्तों मैं बताना भूल गया, एक पासपोर्ट साइज फ़ोटो लगता है इसमें। यहाँ पे आप जो है लास्ट नेम के नीचे एक पासपोर्ट साइज फ़ोटो लगता है, यहाँ पे आप एक फ़ोटो चिपका देंगे। फ़ोटो ज़रूर देंगे क्योंकि फ़ोटो लगता है। बस ये तीन चीज़ लगता है, ये फॉर्म आपको फिलअप करना है, फ़ोटो देना है और आधार कार्ड का जेरोक्स। तो बस यही था दोस्तों आज की इस वीडियो में, यही बताना था। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, thanks for watching.